वोजपूर जिला कंग्रिस कमिटी की जिला दियक्षा शोकराम के नेतरत्व में भारत जोडो यात्रों की वर्षगांट पर जो भारत के लोगप्रिये जन नायक नेता राहूल गांदी जी के द्वारा 7 सितंबर 2022 को कन्या कुमारी से शुरू होकर 12 राजियों और दो केंद्र शाशिद प्रदेशों को लगबग 4000 किलोमीटर पैदल मार्च की गई थी 150 दिन में मोदी सरकार द्वारा देश पे परोसे गए धार्मे कुनमाद और जाती संगष और महंगाई बेरोजगारी किसानों नौजवानों और महिलाओं एवं चात्र चात्राओं की जीवन समस्या जो भारत ही नहीं बलकि दुनिया की सबसे एतिहासिक पैदल यात्रा के रूप में जानी जाती है। थाने से भी माठ होते हुए भारत की समविधान निर्माता डॉक्टर भीम रावंबेटकर जी की प्रतिमा पर माल्यार पनकर सभा की समाप्ती हुई। गांडी जी के निर्टितों में पिछले साल आज ही के दिन से भारत जोलो यात्रा सुरू हुआ था। कन्या कुमारी से कस्मीर तक आज उसके बर्सगात के उसर पर हम लोग उस बर्सगात के मनाने के लिए आम जनता के बीच में इस भारत जोलो यात्रा के माध्यम से आदानिये नेता राहुल गांडीगी के संदेश को पहुँचाने का काम कर रहे हैं। इस परकार से भारत जोलो यात्रा के सफलता के बाद पूरे भारतिय जनता पार्ती की सरकार केंद्र की मोधी सरकार घबराई हुई हैं। आम जल्टा के जो भी मुद्देत है वो आदानिय नेता राहुल गांधी जी नहीं ठाया है और राहुल गांधी जी को इस देश की जल्टा अलस्विकार कर रही है और अगामी 2024 के चुनेयों में आदानिय नेता राहुल गांधी जी परधान मुंत्री बनने जा रहे आज हम लोगो जन नायक जन प्रियनेता राहुल गांपी जी द्वारा आज ही कि दिन भारत वो जात्रा पूरू की थी आज एक साल होने पर एक बर्ष पूरा होने पर आज हम लोग परसिगांध के रूप में हम लोग पत्यात्रा कर रहे हैं आज नफरत चोलो भारत जोलो जुएगा भारत जीतेगा इंडिया आज राहुल गांपी जी का एक बर्ष पूरा होने जाया है इसके उकलक्ष में हम सबों ने आज भुत्पुर जीला कांग्रेस कमिती के जीला ध्याक कशोक राण जी के तत्वाधान में आज या भारत जोलो जात्रा आरा सार के मुख बार्गों पर निकाले हैं और राहुल गांपी के संदेश को घर-घर तक पहुंचाने का हम लोगाम करेंगे राहुल गांपी जिन्दावार अजिन्दावार